लंबे इंतजार के बाद आखिरकार मंगलवार यानी 10 अक्टूबर को चाइनीज मुबाइल कमपनी शाउमी ने अपना नया स्मार्टफोन शाउमी मी मिक्स टू लॉंच कर दिया है पिछले कुछ महिरों में शाउमी की तरफ से पेश किया गया मी सिरीज का ये दूसरा स्मार्टफोन है इंडिया में लॉंच होने से पहले कमपनी ने इस फोन को चेन्म लॉंच कर दिया था दिल्ली में आउचित किये गए लॉंचिंग इवन्ट में मी मिक्स टू से परदा उठा दिया गया है मी मिक्स टू बेजर लेस स्मार्टफोन है इसमें 5.99 इंच का 18.9 रेशियो वाला डिस्पले है हम आपको बता रहे हैं मी मिक्स टू के फीचर्ज और स्पेसिफिकेशन डिस्पले मी मिक्स टू में 1080-2160 पिक्सल्स वाली 5.99 इंच की डिस्पले है IPS LCD केपसिटिव टॉच स्क्रीन वाली इस डिस्पले में कॉर्णिंग गोडिला ग्लास का प्रोग किया गया है OS Platform Platform की बात करें तो शाउमी का नया फोन Android साब दुशमलो एक नोगेट पर चलेगा इसमें Qualcomm MSM 8998 Snapdragon 835 प्रोसेसर है RAM Memory मेमिक्स टू 6GB और 8GB के दो RAM वेरियंट में आ रहा है RAM के लाबा अगर आप इसके इंटरनल स्टोरीज की बात करें तो फोन 64GB, 128GB और 256GB में है फिल्हाल इंडिन मार्केट में इसका केबल 128GB वेरियंट खरीदा जा सकेगा फोन में कमपनी के तरफ से कोई भी कार्ट स्लोट नहीं दिया गया है कैमरा शाउमी के फोन कैमरा क्वालिटी के मामले में बहतर माने जाते हैं मी मिक्स 2 में 12MP का बैक कामरा और 5MP का फ्रंट कामरा है कमपनी का दावा है कि इसका फ्रंट कामरा यूजर का चहरा पहचाने में केपिबल है फोन में फिंगरप्रेंट सेंसर भी दिया गया है बैटरी शाउमी मी मिक्स 2 में 3500 mAh की बैटरी है इस फोन में USB Type-C चारजिंग पोर्ट दिया गया है फोन में नॉन रिमूवल बैटरी है प्राइस कमपनी ने इंडियन मार्केट में इस फोन का सेर में एक बॉड़ी वाला ब्लाक वेरियंट उतारा है इसकी कीमत 35,999 रुपे है NMF News के रिपोर्ट